नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बिहार समाचार में। तो चलिए बिहार की 10 प्रमुख बड़ी खबरों के बारे में जानते हैं। तो खबरों की ओर रुख करने से पहले एक नजर हेडलाइंस पर। बिहार कैबिनेट की बैठक में 17 एजेंडों पर लगी मुहर। बिहार विधानमंडल का बजट सत्र 19 फरवरी से। बिहार में नौकरी नहीं मिलने पर आत्महत्या करेंगे बेरोजगार, नियोजित शिक्षक अभ्यर्थियों ने दी चेतावनी। पटना स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट जमीन पर नहीं उतरा, लेकिन राजधानी के इन नए इलाकों को स्मार्ट सिटी में मिली जगह। आम बजट के पहले बिहार ने केंद्र सरकार के सामने रखी बड़ी मांग, राजकोषीय घाटा सीमा को 5% करने को कहा। लॉ एंड ऑर्डर पर फिर एक्शन में नीतीश, डीजीपी समेत सभी आला अधिकारियों को किया तलब। सीएम सचिवालय के पास प्रतिबंधित क्षेत्र में नर्सिंग की छात्राओं का हंगामा, पुलिस से झड़प। एयरपोर्ट पार्किंग विवाद में रुपेश की हुई हत्या, डीजीपी एसके सिंघल ने जताई संभावना। पुलिस में ट्रांसजेंडर को लेकर हाईकोर्ट ने राज्य सरकार से किया सवाल, क्या अलग से यूनिट बनाना संभव है? देवघर की तर्ज पर गया के विष्णुपद मंदिर का हो प्रबंधन, हाईकोर्ट ने केंद्र और राज्य सरकार को आगे आने को कहा। जल्द बनकर तैयार हो जाएगा पटना गया और पटना बक्सर 4 लेन, डीएम ने दिया निर्देश। अब खबरें विस्तार से। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में मंगलवार को कैबिनेट की हुई बैठक में 17 एजेंडों पर मुहर लगी। कैबिनेट ने विधानमंडल का बजट सत्र 19 फरवरी से चलाए जाने पर सहमति दी है। इस सत्र की बैठकें 24 मार्च तक चलेंगी। कैबिनेट के फैसले के मुताबिक बिहार के सरकारी स्कूलों के कक्षा 1 से 12वीं तक के छात्र छात्राओं को अब सिला सिलाया ड्रेस मिलेगा। इसके लिए सरकार से मिले पैसे से अब उन्हें जीविका दीदियों से स्कूल ड्रेस के 2 सेट की खरीद करनी होगी। अगले शैक्षणिक सत्र से चरणबद्ध प्रक्रिया से स्कूल ड्रेस की खरीद होने लगेगी। बैठक के बाद कैबिनेट विभाग के प्रधान सचिव संजय कुमार ने बताया कि शिक्षा विभाग कक्षा 1 से 12वीं तक के छात्र छात्राओं की पोशाक के लिए 4 प्रकार की योजनाएं चलाई जाती है। इनमें मुख्यमंत्री पोशाक योजना, मुख्यमंत्री बालिका पोशाक योजना, मुख्यमंत्री बालक पोशाक योजना और बिहार शताब्दी मुख्यमंत्री बालिका पोशाक योजना की राशि विद्यार्थियों के खाते में डीबीटी के माध्यम से भेजी जाती है। अब स्कूली ड्रेस के सिले हुए 2-2 सेट जीविका और उद्योग विभाग के तहत उद्यमिता विकास से संबंध क्लस्टर के माध्यम से खरीदे जाएंगे। राजधानी पटना में कड़ाके की ठंड के बावजूद नियोजित शिक्षक अभ्यर्थी गर्दनी बाग धरना स्थल पर डटे हुए हैं। प्रदर्शनकारियों की मांग है कि जिला स्तर पर ओपन कैंप के माध्यम से काउंसलिंग और नियुक्ति पत्र वितरण करने संबंधी शेड्यूल जल्द से जल्द जारी की जाए और काउंसलिंग और नियुक्ति पत्र वितरण के उपरांत प्रमाण पत्र की जांच की जाए और उसके बाद स्कूल में योगदान कराया जाए। अभ्यर्थियों ने सरकार को चेतावनी दी है कि अगर जल्द से जल्द बहाली नहीं की गई तो सभी प्रदर्शनकारी आत्मदाह करने के बाध्य होंगे। आपको बता दें कि प्रदर्शन कर रहे सभी अभ्यर्थी BTET CTET की परीक्षा पास कर चुके हैं। इनके अनुसार सरकार पंचायत चुनाव का हवाला देकर पूरी प्रक्रिया को टाल रही है। अभ्यर्थियों ने सरकार की नीति के खिलाफ भिक्षाटन भी किया है। धरनास्थल पर बैठे कई अभ्यर्थियों के हाथ में पोस्टर दिखा कि जल्द से जल्द बहाली नहीं होने पर आत्मदाह करेंगे। बीच बीच में उन्होंने सरकार और शिक्षा मंत्री के खिलाफ नारेबाजी भी की है। गर्दनी बाग स्थित धरना स्थल पर केवल पटना ही नहीं बल्कि पूरे बिहार से नियोजित शिक्षकों का जमावड़ा लगा हुआ है। सभी का कहना है कि बिहार से लगभग 2 लाख अभ्यर्थियों के साथ शिक्षा विभाग में बैठक अफसरों से लेकर मंत्रियों तक के द्वारा खिलवाड़ किया जा रहा है। पटना को स्मार्ट सिटी बनाने का काम कछुए की गति से आगे बढ़ रहा है। पटना पर अब तक इस प्रोजेक्ट के दर्शन नहीं हो पाए हैं, लेकिन पटना स्मार्ट सिटी का एरिया ब्रश डेवलपमेंट क्षेत्र के चारों तरफ बढ़ाने का फैसला किया गया है। स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट में पटना के कई नए इलाकों को शामिल किया गया है। स्मार्ट सिटी की 16वीं बोर्ड मीटिंग में ABD बढ़ाने सहित कई एजेंडों को मंजूरी दी गई है। स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट का एरिया 7 वर्ग किलोमीटर का होगा। इसके दायरे में मीठापुर बस स्टैंड, एयरपोर्ट सचिवालय और श्री कृष्णापुरी के साथ साथ पानी टंकी, इको पार्क, शेखपुरा मोड़, होर्डिंग पार्क जैसे इलाके भी शामिल किए गए हैं। दरअसल ABD के बाहर स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट की राशि खर्च करने पर रोक है। ऐसे में बोर्ड ने फैसला किया है कि अब स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट का दायरा बढ़ाया जाए। Smart city board of directors के अध्यक्ष और नगर विकास विभाग के प्रधान सचिव आनंद किशोर ने इसके लिए बैठक की है और अधिकारियों को मिशन मोड में आकर काम निपटाने का निर्देश दिया है। आम बजट के पहले केंद्र सरकार के सामने बिहार ने एक साथ कई मांगों को रखा है। केंद्रीय वित्त मंत्री के साथ राज्यों के मुख्यमंत्रियों की हुई बैठक में बिहार के उप मुख्यमंत्री सह वित्त मंत्री Tarkishore Prasad ने बिहार से जुड़ी कई मांगों को केंद्र के सामने रखा है। उप मुख्यमंत्री ने राजकोषीय घाटा सीमा को 5% करने की अनुरोध किया है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए केंद्रीय वित्त मंत्री के समक्ष 2020-21 के बजट हेतु रखे महत्वपूर्ण सुझाव देते हुए बिहार के उप मुख्यमंत्री Tarkishore Prasad FRBM के तहत उधार लेने की सीमा 1% सशर्त उधार को बिना शर्त उधार में परिवर्तित करने की अनुरोध किया है। साथ ही साथ वित्तीय वर्ष 2020-21 के लिए FRBM राजकोषीय घाटा को 5% करने का आग्रह किया है। स्थानीय निकायों के लिए शेष 50% अनुदान की शीघ्र विमुक्त हेतु कैलेंडर निर्धारित करने का सुझाव भी बिहार के वित्त मंत्री ने दिया है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा राज्य सरकार को उपलब्ध कराई जाने वाली 50% राशि अर्थात 383.50 करोड़ रुपए की राशि जल्द जारी करने की मांग भी रखी है।
बिहार में बढ़ते हुए अपराध को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लगातार बेचैन दिख रहे हैं। मुख्यमंत्री ने क्राइम में रिव्यू के लिए कई बार आला पुलिस अधिकारियों के साथ बैठक की, लेकिन उसका कोई असर जमीन पर नहीं दिख रहा है। लॉ एंड ऑर्डर से परेशान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक बार फिर डीजीपी समेत तमाम आला अधिकारियों को तलब किया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सचिवालय पहुंचे और वहां उन्होंने डीजीपी और पुलिस मुख्यालय के बड़े अधिकारियों को बुलाया है। बिहार में कानून व्यवस्था की स्थिति को लेकर मुख्यमंत्री इनके साथ चर्चा कर रहे हैं। इससे पहले मुख्यमंत्री ने पुलिस मुख्यालय पहुंचकर बैठक की थी और आला पुलिस अधिकारियों को यह निर्देश दिया था कि अगर बिहार में कानून व्यवस्था की स्थिति नहीं सुधरी तो इसके लिए जिम्मेदार अधिकारियों पर कड़ा एक्शन लिया जाएगा। पटना में रुपेश सिंह हत्याकांड के हफ्ता भर गुजर जाने के बावजूद अब तक पुलिस अपराधियों का सुराग नहीं लगा पाई है। पुलिस ने इस मामले में कोई खुलासा नहीं किया है। हालांकि डीजीपी लगातार कह रहे हैं कि पुलिस इस मामले में जल्द खुलासा कर देगी। इस हाई प्रोफाइल मर्डर केस के बाद सरकार की नींद उड़ी हुई है। विपक्ष सरकार पर हमलावर है। इस वक्त एक बड़ी खबर पटना से सामने आ रही है, जहां सीएम सचिवालय के पास नर्सिंग के छात्राओं ने जमकर बवाल किया है। प्रतिबंधित इलाके में पहुंचकर नर्सिंग की छात्राओं ने सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया है। नर्सिंग की छात्राएं ग्रेड ए नर्स की बहाली के लिए निकाले गए आवेदन की अंतिम तारीख बढ़ाए जाने की मांग कर रही है। आपको बता दें कि राज्य स्वास्थ्य समिति ने 4102 ग्रेड ए नर्स की बहाली के लिए विज्ञापन निकाला है, जिसके लिए आवेदन की अंतिम तारीख 20 जनवरी है। नर्सिंग की छात्राओं का कहना है कि अब तक उनका रिजल्ट जारी नहीं किया गया है। जीएनएम कोर्स का रिजल्ट जारी होने की तारीख और आवेदन की अंतिम तारीख एक होने के कारण छात्राओं को परेशानी झेलनी पड़ रही है। छात्राओं का आरोप है कि सरकार जानबूझकर बाहरी नर्सिंग छात्राओं को बहाली करना चाहती है, इसीलिए बिहार की छात्राओं को आवेदन से वंचित किया जा रहा है। इंडिगो के airport station manager Rupesh Kumar Singh की हत्या के मामले में बिहार के डीजीपी एसके सिंघल ने बड़े खुलासे का संकेत दे दिया है। डीजीपी एसके सिंघल ने कहा है कि रुपेश कुमार सिंह की हत्या एयरपोर्ट पर हुए पार्किंग विवाद को लेकर हुई है। इस बात की संभावना है कि टेंडर विवाद के बाद रुपेश के खिलाफ बड़ी साजिश रची गई और फिर बाद में शायद इसी मामले को लेकर उनकी हत्या कर दी गई। डीजीपी एसके सिंघल ने कहा है कि पुलिस के पास अब तक कोई ठोस सबूत तो नहीं है, लेकिन हम टेंडर विवाद के मामले को खंगाल रहे हैं। डीजीपी एसके सिंघल ने कहा है कि रुपेश कुमार सिंह की हत्या की जांच बिल्कुल सही दिशा में चल रही है। इस मामले में पुलिस जल्द ही खुलासा कर देगी। पुलिस हर बिंदु पर काम कर रही है। डीजीपी ने यह भी कहा है कि रुपेश की हत्या के लिए शूटर बिहार के बाहर से बुलाए गए थे। पटना हाईकोर्ट ने राज्य सरकार से पूछा है कि पुलिस महकमे में ट्रांसजेंडर के लिए अलग से यूनिट हो सकती है या नहीं। कोर्ट का कहना था कि यदि किन्नरों के लिए राज्य में बटालियन का गठन नहीं किया जा सकता है तो कम से कम यूनिट का प्रावधान किया जाए। मंगलवार को मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजय करोल की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने बीरा यादव की जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए सरकार से यह सवाल किया है, जिसके बाद जवाब में राज्य सरकार का पक्ष रखते हुए सरकारी अधिवक्ता अजय ने कोर्ट को बताया कि सिपाही और दरोगा की नियुक्ति में ट्रांसजेंडर के लिए आरक्षण का प्रावधान कर दिया गया है। कोर्ट ने इस मामले की आगे की सुनवाई 28 जनवरी तक के लिए मुलतवी कर दी है। गया के विष्णुपद मंदिर का प्रबंधन देवघर की बैद्यनाथ मंदिर के तर्ज पर किया जाए। गया के विष्णुपद मंदिर से जुड़े मामले की सुनवाई करते हुए पटना हाईकोर्ट ने केंद्र और राज्य दोनों सरकार को पर्यटन और पर्यावरण प्रबंधन के लिए आगे आने को कहा है। पटना हाईकोर्ट ने कहा है कि देवघर के बाबा बैद्यनाथ धाम मंदिर प्रबंध समिति के तर्ज पर एक बड़ी स्कीम बनाने के बारे में विचार किया जाना चाहिए। इस स्कीम में स्थानीय प्रशासन और पंडों को सहभागिता से सब कुछ प्रबंधित किया जाना चाहिए। गया के विष्णुपद मंदिर की बदहाली और को प्रबंधन का दायर जनहित याचिका के ऊपर सुनवाई करते हुए पटना हाईकोर्ट ने यह टिप्पणी दी है। चीफ जस्टिस संजय करोल और जस्टिस प्रभात कुमार सिंह की खंडपीठ ने गौरव कुमार सिंह की जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए सबसे पहले बिहार राज्य धार्मिक न्याय बोर्ड के गठन को हो जाने की बधाई दी है। साथ ही साथ इस काम में तेजी लाने के लिए अपर महाधिवक्ता अंजनी कुमार की सराहना भी की है। हाईकोर्ट ने केंद्र सरकार को इस बाबत जरूरी फंड मुहैया कराने के सिलसिले में जवाब मांगा है। जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह की अध्यक्षता में हिंदी भवन सभागार में परियोजना प्रबंधन समूह की बैठक की गई। डीएम ने अधिकारियों को आपसी समन्वय स्थापित कर प्रोजेक्ट निर्माण कार्य में आ रही बाधा को दूर करने और कार्य में तेजी लाने का निर्देश दिया है। जिलाधिकारी ने NH 83 Patna Gaya Dobhi, NH 31 Bakhtiyarpur Mokama four lane और NH 30 Patna Buxar four lane के कार्य में गति लाने का निर्देश दिया है। बैठक में अवगत कराया गया कि दानापुर में बिहटा तक एलिवेटेड पथ निर्माण हेतु भू अर्जन की अधिसूचना की कार्रवाई की गई। राशि उपलब्ध होते ही आगे की कार्रवाई जल्द पूरा करने का निर्देश दिया गया है। दिगवारा शेरपुर खंड के लिए भू अर्जन की अधिसूचना जारी कर दी गई है। राशि उपलब्ध कराने के लिए NHAI को मांग भेजी गई है। राजीव नगर और राजापुर पुल के पास संप हाउस बनाने के लिए अंचलाधिकारी सदर से समन्वय कर जमीन उपलब्ध कराने को निर्देश दिया गया है। तो आज के सुर्खियों में बस इतना ही। बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बने रहे हमारे साथ, और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर जरूर करें। धन्यवाद।